lalchirasoi में फूड लवर्स का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ छत्तीसगढ़ का फेमस खट्टी अरबी की सब्जी, या इसे यहाँ पर खट्टी कोचू भी कहते हैं। इसे यहाँ पर मट्ठे में बनाया जाता है, जिसका स्वाद एकदम अलग ही रहता है, डिफरेंट टाइप का। मैं एकदम पारंपरिक तरीके से आपको बनाकर बताऊंगी। इसके लिए आप अरबी को कुकर में डालकर उसमें पाँच छः सीटी लगाकर उबाल लेंगे। अब यहाँ पे इसका एक अलग ही मसाला तैयार होता है। बहुत ही सिंपल मसाले में और कम मसाले में बनता है। इसके लिए मैं दो से तीन हरी मिर्ची, आठ दस लहसुन और थोड़ा सा धनिया पत्ती, इसको लेकर एक चटनी की तरह पेस्ट बना लूँगी। इसमें ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से इसका एक महीन पेस्ट बना लेंगे और हम एक कटोरी छाछ लेंगे। यहाँ पर छाछ या छाछ ना हो तो आप खट्टी दही लीजिए, लेकिन दही खट्टी होनी चाहिए। और उसमें इस चटनी को हम मिला लेंगे और इसे मिलाकर रख लेंगे। यहाँ पे हमारे अरबी भी उबल गए हैं। इसे छीलकर हम इस तरह छोटा-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इस सब्जी का स्वाद एकदम ही अलग है। इस तरह की सब्जी छत्तीसगढ़ में ही बनाई जाती है। अब हम एक कढ़ाई में सरसों तेल डालेंगे। इसमें थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा सरसों के दाने और थोड़ी सी कड़ी पत्ती और दो ठो लाल मिर्च। यहाँ पे आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, मैं लाल मिर्च डाली हूँ। और कड़ी पत्ता डालकर इसे चटकने देंगे और इसमें हम अरबी के टुकड़ों को डालकर इसे फ्राई करेंगे। इस सब्जी का टेस्ट लगभग कढ़ी की तरह ही लगता है, कढ़ी से इसका टेस्ट मैच करता है। और इस तरह से हम अरबी को भूनेंगे, थोड़ा लाल होने तक भूनेंगे। जब अरबी थोड़ी सी लाल हो जाएगी तो इसमें मसाले में खाली हम हल्दी और नमक डालेंगे और कोई मसाला इसमें नहीं डालेंगे। हल्दी नमक डालकर भी फिर थोड़ा सा और फ्राई करेंगे हम। जब अरबी थोड़े लाल हो जाएंगे तो हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे और इसमें हम जो मट्ठा बना के रखे थे, दही में जो चटनी मिला कर रखे थे, उसे धीरे-धीरे डालेंगे। इसे तेज़ आंच में ना डालें, नहीं तो ये फटने का डर है। और इसे हम डालकर मिलाएंगे।
और मिलाकर हम इसे ढककर पाँच से दस मिनट पकाएँगे, जिससे इसमें लहसुन और हरी मिर्च और धनिया पत्ता का जो टेस्ट है वो पक जाए। पाँच से दस मिनट के बाद इसे निकाल के हम गर्मा गर्म रोटी या चावल के साथ सर्व करेंगे। इस तरह का सब्जी आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको कढ़ी की याद आ जाएगी। बहुत ही टेस्टी बनता है ये सब्जी और ये छत्तीसगढ़ का बहुत ही फेमस सब्जी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल में अगर आप नए होंगे तो इसे सब्सक्राइब करिए। Thank you.